हम खाटू शाम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं शीष के दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं, हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार करमगतों का उगधार भारत वर्स में एक प्रदेस है भकतों राजस्था, सीकर जिले में बना हुआ है इनका पावन्धा दूर दूर से भकत यहां दर्सन को आते हैं, मुहमागी सब अपनी मुरादे इनसे पाते हैं शाम धड़ी कहता कोई इनको तीन बाण धारी, स्री कृष्ण जी के ही ये कहलाते हैं ओतारी क्यूंकि इन्होंने सिरी कृष्ण को सीस का दान दिया, खुद भगवान ने इनको तो है ये वरदान दिया शाम के नाम से इसलिए ये पूजे जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं शीश के दानी खाटू वाले शाम कहते हैं, हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उल्धार खाटू शाम की यूतों वगतों कथा बड़ी प्राची, धर्म युत्ध हुआ कुरू छेत्र में है पांडों काली भीम हिडिम बादोनों ने आपस में व्याह रचाया, वीर घटोत कच नाम का पुत्र फिर तों होने पाया वीर घटोत कच की ही बन कर आए ये संता, मात पिता ने सुभ मुहूरत में दिया बरबरिक ना बरबरिक भी अपने पिता सम हुए बड़े बलवा, करके कठिन तप देवी मा से तीन लिये है बाद ऐसे बाड जुलक्ष भेद वापिस आ जाते हैं, पावन कठा सुनाते हैं सिसक दानी खाटू वाले स्याम कहाते हैं, हम कठा सुनाते हैं ये खाटू की सर का, तर भगतों का उठा ये खाटू की सर का, तर भगतों का उठा कोरों पांडों की सेना जब सामने आन खड़ी देखूंगा युध बरबरीक की इच्छा बड़ी हुई युध देखने की मंसा से वो है चले आए अपने तुनीर में तीन बाड भी संग में वो लाए क्रिश्मा जी ने देखा कौन यो था आया है ना कोई से ना तीन बाड बस साथ मिलाया है क्रिश्मा जी फिर उस योगधा का भेद जानने आये वीर पुरुस तुम कौन हो मुझको इतना दियो बताए अपना पर चैबर बरिक फिर उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार तरभगतों का हुझधा कहने लग वैसे तो मैं ये युथ देखने आया पड़े जरूरत हिसी लिए संग तीन बाड मैं लाया कृष्णा जी लग पूछन किसका साथ निभाओगे तीन बाड से युथ भला कैसे कर पाओगे बर बर कहीन बाडों पर करना ना संका एक बाड से भेदू लक्ष तुम कह दो जिनका इक पीपल के पास में फिर तो कृष्णा जी आए बोले के इसके पत्तों को भेदिक दो दिखलाए एक पत्ता वो अपने पाओं तले दबाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर्मग तो काओ था ये खाटू की सरकार कर्मग तो काओ था बर बर इक ने छोड़ा बार फिर जप करके एक मंतर सारे पीपल के पत्तों का आया वो बाद कर्या क्रिश्ना जी के पाओं में जैसे ही बाड आया बर बर इक ने क्रिश्ना जी को फिर है चेताया है ब्रामण तु इस पत्ते से लो अब पाओं हटा बर बर इक के बाड ने तो पत्ता भी भेद दिया क्रिश्ना जी बोले योद्धा हो आप तो बड़े महान मैं हूँ निर्धन ब्रामण कुछ मुझे को दे दो तुम दान दान शीश का बर बर एक सफिर वो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीश के दाने खाटू वाले शाम कहते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरका कर भगतों का उता अपना असली रूप है फिर तो किश्मा जी ने दिखाया लेकिन अब तो बर बरीक भी वचनों में घिर आया बोले दान शीश का भगवन मैं तो कर दूँगा लेकिन इच्छा है मेरी युध पूरा देखूंगा अपने वचन को बर बरीक ने पूरा फिर तो किया भागुन सुक्ले द्वा दसी को सीश का दान दिया क्रिश्ना जी ने खुस होकर फिर दिया उन्हें वरदान मेरे नाम से होगा पूजन अमर रहे तिरा नाम शीश के दानी इसलिए तो ये कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीश के दानी खाटू वाले शाम कहते हैं अम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का हुदा ये खाटू की सरकार कर भगतों का हुदा किन्पू महभारत का युद्ध था उसने देखना चाहा उचय स्थान पे कृष्णा जी ने उनका सीस बधाया फिर तो दोनों से नाओं में युद्ध हुआ भारी रहा देखता बरबरीक सबको बारी बारी अठारा दिनों तक कुरुक छेत्र में युद्ध है गोर हुआ हुई अधर्मक विजय धर्म का फिर से जीत हुआ विजय हुए है पांड़ों वो तो जीत का जशन मनाए बरबर क्या देखा तुमने फिर तो पूछने आए देख कृष्णा जी को बरबरिक फिर मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिशक दाने खाटों वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटों के सरकार कर भगतों का उतार ये खाटों के सरकार करे भगतों का हुद्धार कहें युद्ष्टिर ये युद्धतों है मैंने जित्वाया भीम कहें मेरी गदा के आगे कोई टिक ना पाया अरजुन बोले कौन भला है मुझे साधन धारी नकुल सहतेव करें बढारी खुद की बारी बारी सुनकर बोले बरबरिक मैंने सब देखा है करते हो अभिमान जो खुद पर वो सब मिथ्ध्या है इस युद्ध में बस कृष्णा जी का चला सुदर संचक्र काली रूप में द्रोपदी को देखा मैंने भरते खप्प इतना सुनकर पंडो सारे चुप हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का हुदार हुआ अहम पंडवों को बरबरीक ने मीटाया ये खाटू की सरकार कर भगतों का हुदार हुआ हम पंडवों को बरबरीक ने मीटाया कृष्णा जी ने खुश होकर अपनाय उतार बताया नीले घोडे पर सवार होकर ये आये थे नीले घोडे वाले ये इसलिए कहाए थे बोले कृष्णा कल युग में होगा तेरा वा अपने भगतों के सब दुख पल में कर दोगी ना खाटू नगरी में होगा बना पावन तेरा अधा मेरे नाम से भक्त तुम्हें बोलेंगे खाटू शाम इसलिए मेरे बाबा खाटू शाम कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शिशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खातों की सरकार तर्मगतों का उद्धा आज भी दर्सन को लगती भगतों की भीड अपार मनों काम ना पूरण करते खातू की सरकार शाम धड़ी अपने भगतों में खुसिया रहे है बार ये चाहे तो निर्धन के भी लग जाते है ठार हंस राजर लहन तेरे दर पे शीष जुकाता है डीयस पाल बड़ी स्रद्धा से महिमा तेरी गाता है फाज सुरेस को हे बाबा ते ना इतना वर्दा करता रहूं गुड़ गाने सदा बस इतना हो जाए ग्या मूरख ग्यानी बन जाए गर आप जो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीष कदाने खाटू वाले शाम कहते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटूं की सरका कर भगतों का उधा ये खाटूं की सरका कर भगतों का उधा